पांच साल में एक बार ये सुनहरा मौका देश की जनता के हाथों में आता है और बाय हाथ की इस उंगली पर लगने वाली साही देश का भविश्य तै करती है और देश की जनता पांच साल में एक बार ये गेम शो खेलने निकलती है कि कौन बनेगा प्रधान मंत्री जी हाँ आज MP News के इस लाइफ शो में रेट कारपेट पर राजनीती के वो तमाम बड़े चेहरे मौजूद हैं साथ मौजूद हैं भारतिय जनता पार्टी के सीनियर नेता और मेंबर ओफ लेजिस्लेटिव असेमली श्री महेंद्र हाडिया जी हमारे साथ मौजूद हैं Congress Party के मले और यूवा जाबाल नेता श्री विशाल पटेल जी साथी साथ हमारे साथ मौझूद है कॉंग्रेस पार्टी के सीनियर स्पोक्स पर्सन डॉक्टर अमिनूल खान सूरी जाहब हमारे साथ मौझूद है जितेंद्र वैद जी जो की आबुधाबी में भारती जनता पार्टी के लिए काम करते हैं एक जिमिदार नागरी खुनी की भूमी का निभात है हमारे साथ मौझूद इंदौर विकास प्रादीकरन के पूर्व संचालक श्री राजेश उदावत जी सबसे पहले बात करते हैं चुकि देश में मोधी सरकार ने पांच सालों तक कई क्रांती कारी फैसले लिये हैं ऐसे में क्या सोचता है भारत देश का युवा वो युवा जो की आने वाले कल का कर्णधार है और वो युवा जो की भारत की आन बान और शान है तमाम युवाओं के सवाल लेंगे और उन पर बेबाग जवाब जानेंगे राजनीती के इन तमाम बड़े चेहरों से सबसे पहले शुरुवात करते हैं चुकि देश में 5 साल बीजेपी की सरकार रही कैसा रिपोर्ट कार्ड रहा क्या सोचते हैं विधायक जी सीधी बात करते हैं विदायक श्री महेंद्र हाडिया जी, नरेंद्र मोधी जी का रिपोर्ट काड़ अब जनता के सामने हैं, कितने नंबर आपको लगता है कि जनता इस बार देने वाली है और देश क्या युवा पूछ रहा है कि कौन बनेगा प्रधान में। उन्होंने देश की आंचिरी सुरक्षा कैसे मजबूत है उसके लिए किये हैं, उन्होंने मुद्रा सिर्थी कैसे और महेंगाई कैसे कंट्रोल में उसके लिए काम किये हैं, उन्होंने युवा के लिए स्टार्ट अप, स्टेंड अप, मुद्रा युज़ा जैसे कई आज हमारे साहथ पाकिस्तान के मामले में पिरले हमारे साथ रसुया ख़ला रहेता था। वो सारे देस हमारे खिलाब होते थे। आज जिस्तिति ίे कि पाकिस्तान के साहथ 신चाना ख़ला है। तो एक जो बहुत बली उपलब्दी इन पास सालों के अंदर हमारी देश ने पाई है, जो सम्मान पाया है, जो हिज़त पाई है, जो हमने दूसरे देशों को अपनी और आकश्रित किया है, वो सब में समस्ताओं की एक अकल्पनी है और इसमें की निशित रूप से मानी मोदी जी का परिश्रब, मानी मोदी जी की मेनत और 130 क्रोड जन्ता का प्यार इसके पीछे है. विशाल जी क्या लगता है, क्या वाकई में देश का यूवा ऐसा सोचता है, जैसा कि मानी विधायक जी ने कहा, और आपकी नजर में कौन बनेगा प्यार इसके बात से बित्ती है, वादे बहुत हुए, क्या वादे कौन सा पूरा हुआ इस तरह, बात होती थी से कि हम हर व वर्ष रोजगार मिला, क्या गिसानों के हित की कहीं बात की गई, क्या किसानों के हतम जो देश की बात करते थे कि 15-15 लाग रुपे हम खाते में डाल देंगे, क्या किसी उनके खाते में आप आप आए, तो ये जनता समझ चुकी है, आज अगर बात करते हैं सिभ और कि लोग सपा 2009 के कई न कई मोधी लहर थी आल लेकिन वह लहर कहीं भी नज़र नहीं आ रही है और निश्चित तोर पर इस बार कॉंग्रेस पर्टी की सख़ार बनेगी मोदी लहर कहीं कॉंग्रेस को नजर नहीं आ रही क्या मानते हैं वेद्व साब क्या वाकई में मोदी जी की कोई लहर हिंदूस्तान में है या नहीं इसके पहले तो मैं आपको बता दूँ कि पिछले 2014 के चुनाओं में 283 सीट मिलेती हैं को वो मोदी लहर थी इस बार सुनामी है 302 सीट मिलेगी आप क्या मानते हैं राजेश उदावास साब मैं जितन भाई की बाद से बिल्कुछ सहमा दो कि यह लहर नहीं सुनामी है और पिछली बार से अधिक सीट हमको 300 के लगबग सीट हमको बीजेपी को मिलेगी लहर नहीं य के विरोध की सिन्वामी आई कि महें धाडिया जी जो हमारे विधायक है बात के जलता पार्टी के वरिष नेता है उन्होंने बहुत सारे मुद्दे उठाए मोदी जी की बहुत तारीफ की मेरे को पूरा समय देना पूरी बात रखूंगा युवा बैटा इस देश का सामने बोल सुनने के लिए बिल्कुल नरेन मोदी जी ने क्या कहा था 2014 में रोजगार के मामले में क्या हुआ हमारे युवाओं के साथ में आज सरकारी आकड़ा है 45 साल में सबसे न्यूंतम रोजगार की स्टिति में भारत कड़ा हुआ है किसानों के लिए क्या कहा था 50% MSP आतंगवाद पर प्रभाव पड़ेगा काला धन होगा हुए ये तीनों काम काला धन को बनाने को जो आयोग हुआ था बाबा रामदेव और ये सब साथ गुमते थे क्या हुआ काले धन का 5 साल का स्विच बैंक से आ गए पैसे कहा चला गया वो GDP मनमौन सिंग जी के समय 7.7 आज कहा है मोदी जी के समय 4.4 मनमौन सिंग जी की उम्र से डॉलर का किया गया था कहां पहुंच गया है डॉलर 72 रुपे बहुत हो गई महंगाई की मार अपकी बार मोदी सरकार क्या हाले पेट्रोल डीजल का पेट्रोल डीजल पे कितना लिया जा रहा है ओन जी सी का कैश जरु कहां पहुंच गया है 9162 करोर से मेरा भी खतम नहीं है पूरा बोलूँगा 166 करोर आ गया है क्या इस्थिती होगी गोहत्या की बात करती थी ब्राजील को भी हम पीछे छोड़ गाए बीफ एक्सपोर्ट में इस समय बारत सबसे बड़ा बीफ एक्सपोर्ट करने वा और बीफ एक्सथा पां हमारे नेपाल से वो संबंद हुआ करते हैं कि कोई भी चीज आयात करता था वह भारत से करता था और कोई भी चीज भेषता था भारत के अलावा कई और वैपार नहीं करता था आंतीन सी पोड पे चाइना के नेपाल काम कर रहा है चाइना rail ने बना चाहिए क्योंकि इस देश का युवा सुन रहा है युवा पूछे का सवाल ले शी लंका में हममबोटा पोर्ट है शी लंका से हम हमेशा डील करते थे चाइना आज हममबोटा पोर्ट तक पहुंच गया है किसकी फेलियर है यह आप बताएए शिक्षा के छेत्र में कॉंग्र शिक्षा का पैसा क्या वाकई में कम हुआ है आपके अमान यह इसा बिल्कुल भी नहीं है शिक्षा के छेत्र में भारत ने बहुत बड़ी चलांग लगई है आज की तारीक में हर युवा गर्व करता है अपनी भारत की शिक्षा पे लोग जो बाहर जाते थे पढ़ने तेरा करोड़ टाइलेट बने हैं पिछले पिछले 55-60 साल में 12-13 करोड़ टाइलेट बने आज यह कंपेरिजन देख लीजिए गती देख लीजिए नरेंद्र मोदी जी के काम करने की विधाइक जी आपके मन की बात क्या है देखिए कारोडो लोगों को मुद्याय योजना के अंदर कारोडो लोगों को स्टेंडब स्ट्राइब योजना इंदर गत मानी मोदी जी लोग दिला थे को फूद अपने व्यपार कर रहे हैं विकार के साथ साथ देख जूतर हो भी नोक्री का काम देख साथ इत्ता बड़ा किसानों से किसी का लोन माप हुआ क्या यह तो बताओ भारती जनता पार्टी ने स्वाइल टेस्ट किसानों के उत्पादन शंतर बादी के दिसा में काम किये हैं भारती जनता पार्टी ने 2022 तक डियल गुना लागत मुले से किसानों को मिले इसके लिए काम किये हैं भारती जनता पार्टी के पूर्मुक्मंति मानी सीवराजिंग चोहान ने किसानों को गहुं खरीदा, किसानों का प्याज खरीदा, किसानों के प्याज सरने ने दिया कि आपकी मन की बात भी सुनना जरूरी को कि आप कॉंग्रेस के पूछना चाहरा हूं कि लोग कहते हैं कि करजा माफ नहीं हुआ 25OOOO का करजा माफ हो चुकां उनको नंपने को निजया का ऐस डिकैता और मैं घर भाज़ा आपको बात करते हैं कि हम कर्जा माफ करेंगे 15-15 लाग आएंगे मैं समझता हूं कि सिर्व जो जित्ते बड़े लिड़ों हैं अडानी और अम्बानी जैसे वेक्तियों को ही कर्जे माफ हुए ना कि किसी किसान का या आम आजमी का युवाओं के मन में बहुत सारे सवालात हैं पहले सवाल की शु संबल योजना को क्यों बंद किया शिवराइज सरकार की संबल योजना क्यों बंद हैं देखिए किन भी योजनाओं में कहीं आनीमित आए हैं उससे बहतर योजना लाने का कमलनाजी का प्रयास है उससे अच्छी योजनाई लाएंगी उससे बहतर चीजे लाएंगे क्योंक कि मुद्रा योजना की बात विदाएक जी ने की 22,000 रुपय का लोन प्रतिवेक्टी मिला है जो प्रतिवेक्टि निकाला जाए जितना लोन मिला मोदी जी चल लें डिजिटल इंडिया बनाने इस्चा कॉधि आपり चॉकी दार अगर च्टा कीति और हर शक्स सचॉकी दार आप डिजिटल इंडिया तो करनी पारा तो डिजिटल इंडिया का सपना कैसे साथ देखिए हमारी सरकार ने पढ़ाई के पती पॉलिटी एजुकेशन के पती सजग है उसकी लिए काम कर रही है और देखिए कोई नादा कोई देता है डिजिटल इंडिया करते हैं फाइदा किसका है आज मैं समझता जित्ते युवा इसका ओपियो कर रहे हैं एक हाल से दुनिया के किसी देश में भी निकर रहे हैं आने हमाला समय में आप धिरे देखेंगे आपकी वेबसाइड भी आपकी अप्लिकेशन भी है और मेरा फेस्बूक पेस्ट भी है तुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बीज साल हो गए हैं यह काम करने के थे अब विकास सब्सक्राइब किसान उसको खेती करना तो पहले बीज बोलगा सर आपने बीजी नहीं आपने बोच चुके हैं आप बोच चुके हैं 2014-19 अभी 2014-19 में आपने जितना फरक अब कटने के लिए शुरू होगी देखिए मोधी जी बोलते हैं कि यह काम हमेरे काम करने का टाइम था अब विकास का टाइम है अब देखो कि आप परिवर्तन केसा आया अब इंतिधार कीजिए क्या काई सिक्षा को लेके मोधी जी कितने गंभीर हैं वो सरकार बनते ही समझ आ गया था एचारडी मिनिस्ट्री स्मृती इरानी क देदी थी जिनकी एजुकेशन को लेकर खुद समझनी आ रहा हर चुनाव बाए चुनाव घड़ती जा रही है और शायद जब अगली बार फिर राहूल गांदी से आरने आएंगी तब वो केजी टू पास आउट होंगी एक में टेक में पूरी बात हो है अब मोधी जी ने और पांट साल में कितनी सिक्षकों की न्युक्ती की एक सिक्षक की न्युक्ती नही ऋए उसपर इस्टे लगा हुआ तो पर देखेंगे इस देश के हित की बात अगर करते हैं तो मात रहुल गांधी जी करते हैं तो रहुल गांधी जी करते हैं रात भर नरेन मोदी को रहुल गांधी याद आ रहे हैं और पूरी भारतीय जन्ता पार्टी को रहुल गांधी याद आ रहे हैं सपनों में दिखने हैं क्योंकि पूरे देश में एक ही नेता है जो नरेन मुदी से टक्कर ले रहा है और उन्हें पचाड रहा है वो है राहूल गांदी पूछ लेते हैं क्या युवा सोचते हैं राहूल गांदी टक्कर दे रहे हैं यही इस देश में हो रहा है फेस्बूक और एक में पूरा जवाब दूहां फेस्बूक और वाट्सप के नाम पर भारती जनता पार्टी आप लोग को छलने का प्रयास कर रहे हैं वह एडिटेड वीडियो था उसमें किसी चीज का जवाब दिया जा रहा था राहूल गांदी करूँगा पूरा वीडियो सुनिए क्योंकि यहीं आप लोगों को ब्रहमित किया जा रहा है नरेन मोदी जी द्वारा और यह दूप्रचार किया जा रहा है आप बोल रहे हैं कि रात भर मोदी जी को राहूल गांदी सपने में आते हैं तो मैं आपसे कित्ती सी बात पूछना चाहता हूं कि राहूल गांदी में इसी कोई चार क्वालिटी बता दीजिए इससे वो प्रधान मंत्री बनने योगे और दूसरी बात कि कॉंग्रेस में इससे भी राहूल गांदी से भी उच्छे पदपे दूसरे भी नेता है आप उनको आगे प्रमूट क्यों नहीं करते हैं प्रधान मंत्री बत्के राहूल गांदी की चार क्वालिटी यहां पर युवा जानना चाहते हैं पहले आप अगर अतराज ना करें तो बीजेपी से पूछने फिर कॉंग्रेस के पास आते हैं महिन राडिया जी राहूल ग इसके किसान नहीं हुगा किसां करजा माफ नहीं हुगा तो मेरा मुक्रमंति स्रीपा देसे एका भ quantum चेषन को उल Cakehyun किसानों की पॉर्पन कि पुट्री कर गये थे कि उनको भावनतर युजनात का लाप गया जाएगा अब जाए प्याज की फसलो और जीए ओंगों की फसलो संबल योजनेा निकिए की निया का जभ गरीबा कुलिए ओस कीया, जटी योजने ने तो हीजना को आज रोतों ने स्कूल स्कूल कालेज में विधना परता है, कि का संबल योजने। करिए एक परिवार को एक साल के अंदर पांच लाग का आईश्मानी उजना लाब मिलना लोगों को देखिए वो योजना अभी प्रादम होई धीरे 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 ये योजना पूरेस में लागो होगी और लोगों को एक भूदमा लाब मिलेगा राहूल गांधी कोई जाद भी कभी यह जो जन्यू पेन लेते कभी टोपी पेन लेते यह भी बहुत बड़ी क्वालिटी भाई हमारे भारत राजजी में तो कहा गया कि वसुदेव कुटम्ब कम तो उसमें अहतराज के तो सब तरीके के नाम हो गए उनके एक तो तय कर ले भाई नरेंद्र दाम मंत्री मनमोन सींग ने जो आदेश निकाला उन्होंने सब के सामने फार दिया यह उन्होंने अपने प्धान मंत्री की इजट करें तीसरी कॉलिटी जो उनमें है कि वो अपनी पारटी का जो विकास करना चीए उसकी विनाश करते जा रहे हैं वो जितना जोर से बोलते हैं इतना भाशन देते हैं उतना वह भरतियन तरप ब्राटी की बड़ती चलते और चौंगेसरी कम गरते आते हैं चोथी क्वालिटी उन्हों नें जो आधिना बजा है कि उताय तो करें कि वूरा हो लेकिरा हो लेक्या है जन्यों धारी यह कि है कि एक्या अधिक विधैक जी र नरेंद मोदी जी एक कभी नहीं पहला दॉसरे धनम को नहींदते हैं। हमसे सवाल पूछे जा रहा है, ऊफर बार्द संवं योजना की बच्चों नहीं बहुत अच्छा सवाल किया। पूरी करकर हम निश्यत तोर पर इस चुनाव के बाद वो योजना है उससे अच्छी योजना है जान हित क्या हम लेके आने वाले हैं राहूल गांदी जी सत्य के साथ है जहां पे भी उनको लगता चाहिए उनकी पार्टी में है कहीं भी है जहां गलत है उसको बोलते हैं करनी में अंतर देखना है तो नरेन मोधी और रहूल गांदी में अंतर देखिए क्या करते हैं मोधी जी को कि जो है डिए गांधी परिवार के अगर आलोजना की जाती और बोलते हैं आप लोग तुम यह समझता हूं कि अभी तक के जित्ते प्रदान मंत्री वने मांतर तीन बार गांधी परिवार बना इसा नहीं है कि इस तरी टारी पहें पर और जी सबसे पहले सवाल तो मेरा नाम नितन मॉन डहरिया है और मैं चिन्वाडा मूलता चिन्वाडा से हूँ पुछले 6 साल से मेरा चात्रों के बीच में सक्री हूँ यही पर मेरी पड़ाई चल रही है आप जहां पे वैश्विक इस्तर पे आप जो अपने मुख्यमंतरी की ज मुख्यमंतरी जी का ग्रह जिला है वहां पर कोई संस्तान नहीं इसलिए इंद और आना पड़ रहा है तो मैं समझता हूँ कि पहली चीज तो सरकार आज बनी है 15 साल से बीचेपी की सरकार थी अगर सेक्षणिक संस्तान खुलना होते तो भी नहीं खुलने देते वो लोग तो मैं समझत यहां तो ठीक है आप शिवरा सिंग जी कि यहां चले जा बुद्धनी में कित्ते सेक्षणिक कि योजनाएं खुली हुई है कित्ते लोगों को रोजगार मिला है कि पूछ लेते हैं चिंदवाडा जो कि मुख्यमंत्री जी का ग्रह जिला है बच्चे का आरोप स्टूडेंट है उनका कहना है कि मां को शिक्षण करती है कि चंदवाला में बहुत विकास किया है मैं नही कि काayan सब्सक्राइब मर्ती देवी की संदेज करें इमर्ती देवी की बात कर रहे हैं महिला एवं बालविकास मंत्री दी का एक वीडियो वाइरल हुआ था सोशल मीडिया पर मानी प्रवक्ता जी थोड़ी सफाई देना तुम्हें आपर बनती है देखिए सफाई मंत्री जी स्वयम दे चुकई हैं एमर्ती देवी जी इचिस वर्क से आती हैं जन्ता ने उनने इतनी बार चुनके विदान सभा में पहुचाया है वो इस्मृती एरानी की ज़़ां किसी की किरपा से कहीं दूसरे अपर हाूस से नहीं आई हैं इतनी बार से लगातार दबरा से वो विधानसभा का चुनाव जीत रही है उनको कुछ तकलीवति उन्होंने आधा पड़ा और कलेक्टर को पढ़ने को कहा मेरा विशे सिक्षा मंत्राले से था स्मृति रानी के मंत्री पास से नहीं था कि वो सिक्षा के प्रति नरेन मोदी कितने गंबीर ह कि सिक्षा के स्थर को बढ़ता भारत के युवाओं को मौका लगता किस प्रति रानी क्यों चिना जिनकी खुद की सिक्षा का स्थर नहीं मालूम कि कि स्थर तक वो शिक्षा में यह बहुत अच्छा काम कर रही है आज आपके सामने रिजल्ट है तीन महीने के अंदर इमर् बनारस को क्वेटा बनाने की बात करते थे इंदौर को युण नहीं बढ़ाया विदेशी मेहमान है आप क्या मानते है आप विदेश से हिंदुस्तान की सरजमी पर आते हैं तो सर एक बात तो मैं बता दूं कि आज की तारिख में 543 सीट पे ही नरेंद्र मोधी चुनाव लड़ रहे हैं यह आम जंता जानती है दूसरी बात दूसरी बात इन्होंने बोला अभी स्रिफ तीन चार महीने उवे सरकार को आए मैं जब यहां से भारत छोड़के गया था तब लाइट जाती नहीं थी आती ती कुछ समय के लिए मैं जावरा से इंदोर 5-6 गंटे में आता था आज मैं धाई गंटे में आता हूँ लेकिन 3 महिने में सब को एहसास हो गया कि हमने क्या गलती कर दी यह गलती अब मद्यप्रदेश की जंता रिपीट नहीं करेगी यह कह रहे हैं कि जनता ने गलती कर दी कॉंग्रेस को सुनकर क्या वाकई में आरोप सही है माननी विदाइक विशाल पटिल अगर ऐसा होता तो इस मत्वदेश और राजस्थान और 36 गड़ में सरकार कांग्रेस की नहीं बनती आम जनता समझ चुकी है चल और लोगों बर्गलाने के वादे लोगों ने किये थे भारती जनता पार्टी ने मैं समझता हूँ कि यहां तीन जगे अगर सरकार बनी है तो निश्यत तोर पर कही न कहीं आम जनता को पता लगया है कि कतनी और करनी में क्या फराग है जनादेश की किस तरह से भारतिय जनता पार्टी इजद करती है वो इस एक लाइन से मालूम पढ़ गया कि जनता ने किस तरह से गलती कर दी यह जनादेश का अपमान है मध्यप्रदेश की जनता का अपमान है यह अपमान किया गया है जनता के जनादेश का जनादेश चाई जब लाइट जाती है मामा जी की याद आती है जब जब लाइट जाती है कह रहे हैं कि दिगविजे सिंग जी की याद आती है अच्छी बात है आप लोगों को अगर यह लगता है कि लाइट जाने में दिगविजे सिंग जी का योगदान है आज मुझे बताईए कमलना जी न यह एक्षन लिया गया कि बिचली को लेके कंभी कई सस्पेंड हुए कई को कारण बताव नोटीज जारी हुआ तो यह किसने किया यह किसने एक्षन लिया जनता के प्रदी जवाब दाही किसने निवाई जनता के जन्ना एक मध्यप्रदेश के मुख्यमंतरी कमलनाथ पूछ लेते जिम्मेदारी की बात अरहा है वापस आरा मगोश क्या सवाल है आप लोगों के पास हम यह जानना चाहते हैं कि आम राहुल गांधी को ही क्यों वोट दे आपका क्या सवाल है आप भी सवाल पूछ लीजिए आप में चानने चाहते हूं कि जन्रेल वालों के है आरक्षन की एक बाली का पूछना चाहती है कि राहूल गांधी को क्यों प्रधान मंतरी चुने उनमें क्या खास बाते हैं उनके पास कौन से वाध है कौन से इरादे हैं दूसरा उन्होंने कहा कि आरक्षन को लेकर जो पिछले दिनों देश में जो कुछ हुआ क्या यह अभी बदली जा सकती है पहले आप से शुरुवाद करते हैं देखिए आरक्षन जब सुप्रीम मानी सुप्रीम कोट का जज्मेंट आया उसके बाद अगर आपके पास पारलियमेंट की लोगों की नेताओं की बातचीत की वह हो कुछ तो आप देखेगा सारे के सारे नेताओ सुप्रीम कोड की से खिलाप अध्यात द्यादेश लाने के बाद पूरए हिंदूस्तान के अंदर इस विशे को लेकर इस विशे को लेकर मार्खाट मची इस विशे को लेकर आहिंसक आंदोलन हुए हिंसक आंदोलन हुए यह भारत के राजजितिक पाइटियों की मानसिक्ता दोरा चरित्र उजागर करती है मानि मोदी जी ने इसके विप्रित उन अगले लोगों को जो वास्तों में आर्थिक रूप से कंजोर हैं उनके लिए सवीदान में दिखिए बहुत इतियासिक हिंदूस्तान के अंदर दो या तीनी वाली इतने वाले सवीदान संसंतन हुए हैं जितने जितने जितना महत्मु इसका इंदर तो यह जो जो 10% अजी तिया इस से किसको लाब होगा उन अगले लोगों को गरीब बच्चों को लाब होगा जिनकी आर्थी किसी ठीक यहाँ पर सफाया गए लेकिन राहुल गंदी का सवाल अमीरूल सुप्शक्लाइट ने 6 में से छौनलती-जी का जो जितने वादे किया हम्ने जाहिसे एक वादा ज्याइब एक रखाई, जिनए उपय की सरकार्ति हम नरेगा हमला यह मन्रेगा हमला आज राइट टू एजूकेशन हमने बोला था राइट टू पूर हम लेके आए यह सारे वादे हमने पूरे किये जनता के बीच में जो चीजे लेके आए राइट टू इन्फोर्मिशन कॉंग्रेस की देने जो पिछली यूपीय सरकार में इस बार हम नयाय लेके आ हैं गरीबी को म आप लोग देना चाहते हैं सबी गर्विएगा उनको मठे नहीं बना रहे आप लोग मतलब उन्हें इसमें यह नहीं एक में बिल्कुल हमने मन्रेगा में प्रोड़क्टिविटी ली काम के बदले में दिया हम यह 72,000 दे रहे हैं इसमें क्या प्रोड़क्टिविटी और इसके लिए मैं आपको निश्रिंद कर दूं मध्यम वर्क पे किसी टेक्स की लाइवलिटी नहीं आईगी सब्सक्राइब नहीं को लेकर नेगेटिव वें में क्यों लेती हैं अब मंध्यप्रदेश में तो आपकी सरकार है क्या बालक जाना चाहता है स्टूडेंट जाना चाहता है कि अब भी इविएम को ले कोई कड़ी आपती अत्राज है आपको देखिए संपूर्ण विपक्ष अभी चंद्रबाबु नाइडू जी पूरे विपक्ष को लेके चुनाव आयोक से मिले कहीं ना कहीं और आप देखिए जितने भी वर्ल्ड जापान चाहिं पर देखिए जो डेवलोप हो चुके हैं जो आगे बढ़ चुके जीवन जर्मनी जापान जहां पर इवियम इंवेंट हुई आज भी चुनाव में वहां इस्तेमाल नहीं होती तो कहीं ना कहीं वहां खराबी है जिजो इवियम के जनक है वही देशार इव से चुनाव होने चाहिए यहां पर कौम्रेश अभी पक्ष़ता रहा इवियम जब तीन राज्यों के चुनाव जीते थे तब बहुत अच्छा था जब से इन्होंने वापिस से शुरू किया इवियम पर सवाल इसका मतलब हार स्विकार होना शुरू हो गई है बटन दबान पर आपको विधायक जी कोई आपती है क्या क्योंकि अब तो सरकार आपकी बनी इसी इवियम पर बटन दबा कर जनता ने आपको इस शुरू का जब इवियम की बात आती है तो आपने खुद ने इस चीज़ प्रमानित की हुई है पेले भी रही बात मेरे या इया मैं मेरे ने छूद सज़क था मैं खुद पड़ा लिखा हूं हर चीज को मैंने वाच किया है पर पाटिकूर्व लेकर आप उस समय गाडियों के अंदर रखी गई और क्यों आप बाकाइदा सीधर लॉकर रूम के अंदर क्यों रिजिग जाती है अगला सवाल क्या है ऐसे सबूत हैं शोने की छीडिया चाहता हैं और नोट बंदी के बाद और काला इस सव़ घवाद सब्सक्राइब में कि सौने की चोंड कि चुडिया भॉन के नोट बंदिवी और जो आपना syllस्तान आगए तो अपना और कुछ 9 तिस सामने आकर्ण Сबस्वें तोस्के नित में तो सब्सक्राइब क्या चोकिदार चोर है युगार जानला साथ देखिए नीरो मोधी को लोन तुम दो लोन पर लोन तुम दो सारे जित्ते विदेशी भगे आप उनकी हित्यास उठाएंगे तो आपको मालू पोड़ागा कि उनको कांगरिस के चाचन में लोन मिला अब हमारा देश का प्रदार उन सारे भगोडों के धर्ति दो तिनको लिया है और कौन से मामा है उनको मिजल मामा तो आगा यह जेल में वह यह भी आपकी आना बाकी धीरे धिलकर सब आएंगे और जो बेंका पेसा इन्होंने लिया है सादा का सादा पेसा इनको देना पड़ेगा यह बात बिल्कुल सत सबसे बड़ा चोकिदार हूं और चोकिदार है इन्हों ने 30,000 करोल पे बोला एक दिन पहले राहूल गांधी ने इंडियन सबस्केदार है और पूरा युबा बेरोजगार है आप लोगों आप लोगों क्या करें बड़ चॉकिदारी आप लोगों ने कुछ नहीं किया है सिर्फ हम चॉकिदार है मौर मन मौहन मतलब आपस में करते रहते हो पास सालों में जो 50-60 साल के गड़े ते देखिए 70 साल इस देश में आजाद हुए हुए 11 साल भरतियनता पाटे की दो प्रसान अटल वियर इवाजपाजी नरेंद मोदी जी कुन साथ साल कॉंग्रेस ने राच किया आज अगर 69 सालों में कॉंग्रेस ने युवाओं के लिए, किसानों के लिए, महिलाओं के लिए काम किया होता तो आज हमारी सरकार ना होती आजуется राच कर दो हैं इसली एक गूरोग्रेस के 30 साल के शाषैन के जो गड़े थे प्रधान मंत्री में बरने काम किया और अगले पांस साल में ऐसा यूवा अपने खुद के बलबूते अपने धम पे खड़ा रहेगा और यह खुद वेपार भी करेगा यह नोकरी भी करेगा और दूसरों लोगों को रोजगार भी देगा यहाँ पर निकली थी बात चौकिदार चौर से यहाँ पर यूवा कह रहा है कि चौकिदार चौर है उससे मतलब नहीं हम तो बेरोजगार हैं बिल्कुल बिरोजगारी पर मैंने का पर सबसे पहले में मेरे भाई की बात का एक जवाब देना चाहता हूं थोड़ा समय लोगा 1947 में अखंड भारत था पाकिस्तान बना आजाद हुआ हम दोनों आजाद हुए लाल गेहूं हम रशिया से बुलाते थे आपके पूर्वा जो से पूछेंगे तो वहाँ बियर बनती है उसके बाद जो बच जाता था वह लाल गेहूं या खाने के लिए आता था भारत में ख बहुत अच्छा भी हो सकता था इससे भी अच्छा होता हो सकता है पर इससे भी बुरी गर्थ हो सकती थी जो हम 2014-2019 के बीच में देख मैं कहता हूँ एक ही चोकीदार चोर है वो नरेंग मोदी है और दूसरा बनारस के एपिसोड के बाद वो कायर और डर्पोग भी है कायर और डर्पोग भी है बनारस चूंकि 1947 की बात करी है जवार लाल जी ने गरीबी अटाओ वो ली उसके बाद में उनकी बेटी ने मेरा कुश्चन बारती जनता पार्टी और कॉंग्रेस दोनों से है कि अगर इन लोगों की सरकार आती है तो सर बेरोजगारी के शेत्र में लोग क्या रणनीतिया है इनकी ये मुझे बताएं बेरोजगारी कैसे दूर करेंगे अगला सवाल क्या है बोलते थे काला धन देश खानाखा के सो रहे हैं वो भी हिंदू है क्या यही राष्ट वाद है क्या यही इन दुवाद है और आप जब सर पार्टी एंग राम अंदीर बनायेंगे रहद बनागा रपारेंगे वोट मेर्त लेते हो तो मेरा टेमी अगर ऊसली नटुवादी हो जब आप तीन तुना स मन्दिर नहीं बताएंगे यह पुराना सवाल है फिर एक बार निकलाया है मैं जाता हूं कि विधायक जीस पर जवाब दे अगर इस देश के अंदर राम मन्दिर कोई बनाएगा तो भारती जन्ता पार्टी की सरकार में बने गा एक बात मिश्टी समझ दीजी आप दूसरा राम मंदिर मनाने के अंदर लगाता सुप्रीम कोट के अंदर कौन पार्टी गई कौन लोगों ने इसमें अणगा अड़ाया कभिल सिब्बल किस पार्टी के नेता है देखिए ये कांग्रेस ने राम सेतु को अस्थितु को ने शिपकार किया इसी कांग्रेस ने सुप्रीम कोट के अंदर सुप्रीम ने देखिए प्रजात आंतिक व्यवस्ता से राम मंदिर का निर्मान होगा सुप्रीम कोट हाई कोट में हापन जीते हैं सुप्रीम कोट से भी अपने पक्ष्ट में लिनने आएगा इसलिए उस पर अध्यादेश लानी सकते थे तुकि वह मामला नियाला में था और दूसा सुरू उननी सो उननी सो से तालीस के बात करी इनने कि हम उननी सो से तालीस के बात हमानी भोष्ट प्रक्रित हुई क्यों मेरा किना कि उननी सो से तालीस के आसपास कित्रेश मुल्क इस विश्व में आजाद हुए हैं वो कर नहीं पतारो ने तारीक नहीं बताएंगे यूवाज़ा ना राम मिला ना रोजगार मिला मिला तो सुपड़ा पड़ा लिखा बेरोम यहां तक अध्यादेश का सवाल है वो भी आएगा हमारे कानून मंत्री रविश रविशंकर प्रसाद में यह बोला कि आप 2020 का वेट करें जब हम राज्य सबा में भी बहुमत के साथ आएंगे और जरुत पड़ेगी तो वह भी लाया जाएगा लेकिन पहले हम कोड की जो है स कोड का वेट कर रहे हैं राम मंदिर वहीं बनेगा हंडेट परसंट बनेगा मैंदिर से इतराइश कि उन्हें ने दूरी बनाना नहीं है जब मंदिर बनाना जाएंगे धुम धाम से जाएंगे ज्रश की जन्दा क्या सवाल हें हैं पर का सवाल है आपने क्या किया मैंने सिधा सवाल आप से रहां कि दो उर को लेकिन इंडिया को आपका वीजन रहें कि ना सवाल आ विजन वांगे 5 Cheese करोड़ कि एक सवाल और लेते क्या सवाल आपने अपने मैनेफेस्टों में देश-ड्रों के कानून को हटाने का लिखा है कि आप अंतर्द्वन चाहते हैं देश में कि देश तूट जाए फिर से बहुत गहरा सवाल है इस पर जवाब तो देना बनता है ने बिल्कुल देश-ड्रों क कानून में जब से वो लागू हुआ लाने वाली भी कांग्रेस थी उसका जो हमने एनलीसिस किया उसमें 192 लोग बड़ी हो गए तो हमने देखा कि कही ना कही लोग जो 192 बड़ी हुए उनकी पीडा को देखते हुए उस कानून में हमने नर्मी करने का प्रावधान हमारे उसमें किया है और उससे यही कॉंग्रेस जो टाडा भी लाई यही कॉंग्रेस जो जरुरत पड़ी जहां पर उनकानूनों को लाई और अब हमने जाना कि जब 192 बरी हुए 15-15-12-12 साल सजा काटने के बाद तो कही ना कहीं हमें लगा कि उसमें हमें नर्मी लानी चाहिए मसूद अजर को जो है उन्होंने आंतराष्टी आतंगवादी घोषित करवा दिया पर हम चाहिए कॉंग्रेस हो भाजपा हो ये तो किसी भी चीज को बुनाना जानते हैं पर पाकिस्तान में हाफिस सहीद पे क्या प्रतिबंद लगे अजर मजूद क्या घ्रिफकार हो गया हम सिब भारतिया जनता पाटी वोट की राजनीती कर रही है इनका कश्मीर के अंदर म मैनिफेस्टों में से आर्टीकल 370 हट जाता है यह तो जैसे मूह देखते हैं वैसी बात करते हैं इनको सिब वोट लेने से मतलब है जनता दे कोई मतलब नहीं नहीं है यह हमारे कांग्रेस की मिच्ट भूल जाते हैं यह जो अपरण करता थे इनको छोड़ने का सिल्चला क कांग्रेस की संबल से कांग्रेस की सपोर्ट से मुप्ती महुमत सहीद देश के घरमंत्री थे उनकी बेटी का छद मुरूप से अपरण किया जाता है और 27 आतंगवादी को छोड़ा जाता है कि ते 27 आतंगवादी को गुलाम नभी अजाथ क महतीशे का अफरन किया जाता है उसके एवज में तेरा अतंगवादी को छोड़ा जाता है देखे मैं मानता हूँ कि जो काबुल की में घटना हुई थी पूरा देश अकुर्शित था पूरे देश से मांग यह थी कि जो यातिरी बंदक मिना गए सरकार उनको छोड़ा है उनकी मांग बहुत लंबी थी किन्तो भारती जनता पार्टी के ततकालिन पितार मंती अटल वैरी वाचवई हमारे सुरक्षा सलाकार हमारे विदेश मंत्री शिरीप 3-4-5 आतंगवादी को छोड़ा और अपने देश के नागलिकों को वापस लेका है यह जो इस ड्रामा है यह आतंगवादी को छोड़नी की कहानी है इसकी बुनियाद कांग्रेस ने रखी है और यह कांग्रेस ने शुरुवात करी है अरोब बड़ा संगीन है समय की कमी है गड़ी का कांटा तेजी से मेरा कोशिन यह है कि जितनी बाड़ भी बाढ़ बाढ़ भाँए वह है युवा की बात नहीं है है आप गयते हो मैं भी चोकिदार युवा कहां है और क्या एर स्ट्राइक और सिर्जिकल स्ट्राइक का А система चुनावी भाशन में करना जायज है क्या वाकई में ये सेना का गोपनी ये मसला चुनावी सभाओं का अंश होना चाहिए आंतरिक सुरक्षा ये मेरा ये आपका नहीं पूरे देश का मसला है और जब इतना बड़ा हमला हमारी सेना पे होगा और 56 इंच के सेना से जब उसका रिपलाई दिया जाएगा अभी नंदन कोई हमारा मतलब रिष्टेदारी की वज़े से वापिस नहीं आ गया तारीक है जारी की कॉंग्रेस ने कभी सेना के नाम पे वोट नहीं मांगा क्योंकि कॉंग्रेस को दिखाने का बहुत कुछ था उसने जो कारे की है देश में इनके पाद दिखाने का कुछ नहीं है और राष्टवाद भी इनका छदम राष्टवाद है सिफ वोट के लिए ह असली राश्टवाद सम्विधान को रखे सम्विधान की चीजों को रखे आगे चलने में है सेना के साथ भी राश्वाद है पर राश्वाद बहुत सारी चीजों में चुड़ा हुआ है सम्विधान की बार बार आप मरियादा तोड़ते हैं आपके मंत्री मरियादा तोड़ते हैं, आपका प्रधान मंत्री मरियादा में नहीं है, क्या है इस सिती है? यहां पर सेना के नाम पर बहुत बात हो गई, क्या गंबीर सवाल है आपसे बहुत बड़ा गंबीर सवाल है, जो अभी वर्तमान के अंदर राउल गांधी जी इस देश के जुवाओं को और बुजूर को जिनको चलने की कोशिस कर रहे हैं, बारा हजार रुपे खाते में दे करेंगे, लाल पीला फारम भराएंगे, सब लोग घोशना पत्र बनाते हैं, और इन्होंने वचत पत्र बनाया था, इंदोर में वचन पत्र हरे किसी के जेब में नोट रखा, उसमें लिखा रेता है, मैं धारक को इत्ते रुपे अदा करने का वचन देता हूं, फिर इन्ह कम का तो कोई प्रमांट पत्त दे ही नहीं सकता है का कोई भी इंप्लायार, इंप्लायार देगा कैसे इसका प्रमांट पत्र बहुततर अजार गरीवी परवार, लेकिन एक सवाल इवागा है, पहले मैं एक बात रखना चाहूंगा, कि आप बोलते सेना पर राजनीती क्यों आज वहां की नव न्यूक्त महासच्यू ये बोल रही है कि हम वोट काटने के लिए लड़ रहे हैं, तो आपको इतना भी भरोसानी है कि आप सरकार बना लोगे? चलिए, यहाँ पर एक सवाल और ले लेते हैं, दो सवाल बड़े खंबीर आएं मैं कॉंग्रेस के भाईयों से यह पूछना चाहता हूं, कि इनोंने मंद्रे का लाकर के पहले अनपड़ों को मकार बनाया, अब पड़े लिखों को बहुतर अजार की दे करके और इनको मकार बनाया जा रहा है, मेरा टेक्सपेर का पैसा बहुतर अजार रुपे में फ्री म मैं पूछना चाहूंगा, कि जब हमारा देश जो विश्व के सबसे जादा युवाओ की संक्या वाला युवा देश कहता है, जहां पर सर्वदल मद्दाता के लिए, मद्दाता जागरुकता के लिए काम कर रहे है, आपकी सरकार मद्दप्रदेश चाशन में अभी है, वर का संदेश दे रहे हो, दूसरी तरफ उसी दिन में उनका आप एक्जाम कंड़क करा रहे हैं, दो तीन बड़े सवाल है, गरीबी पर वार बहुततर हजार, ये दो सवाल निकल करा है, देखिए, कांगरेस सर्फ अपने वचन बत्त में कि एक बात और कही थी, कि हम इसे वचन पत्र इनों में बना है, कि सानुगा कर्जा माफ करेंगे, लेवा, पेरोजगारी भत्ता नहीं मिला, युवा पूछ रहे हैं, विदाएक जी ने आरोप लगे, मैं उसे भी पूछन चाहता हूँ, कि 283 हम लोगों ने वचन दिये थे, उसमें से 283 हमने पूरे कि हर एक वचन पूरा होगा, क्या कांग्रेस के 5 साल पूरे हो चुके, मातर चार महीने हुए हम लोगों को पूरे हुए, हर एक वेकती कोई भी आप में घर में रेता है, अगर अचानक मेमान घर में आ जाए, तो यह समझो कि हातो आतो खाना बनता नहीं, बनने में भी टाइम लगता है, तो हम निशिद रहे हैं, एक एक वचन पूरा होगा, इंतिजार कीजी, एक एक वचन पूरा होगा, पैसट साल और पांच साल का वही तो हाल है, पांच साल में क्या कुछ हो सकता है, सर, जब पैसट साल में, चलिए, यह 15 साल बीजेपी का राज्ता, आगे, पूरा हुआ, एक की भी खाते में 15 लाग आएगा, यहां तो हम तो 4 जारी देनी के बात, 15 लाग आएगा, किसी के खाते में विदाय की पूछ रहे है, 15 लाग जवाब नहीं दिया, मेरे टेक्सपेयर का बहुत तरहाज में क्यों दिया जा रहा है, यह पूछना चाहा है कि किसी भी टेक्सपेयर के पैसे से बहात्तर अजार रुपे नहीं जाए आपको बहात्तर अजार मैं जवाब देता हूँ, जवाब देता हूँ, भारत की टोटल इक्नौमी है, 3 ट्रिलियन डॉलर की, जिसका बहत्तर अजार में पैसा लग रहा है 1% of the total economy ये इश्चा शक्ती का सवाल है पैसा सिव 1% लगना है पर उसको generate करना और ये Congress बहतर रूप से जानती है हमारे पास बड़े से बड़े एकनॉमिस्ट है सी रंगा राजन साब ने मिलके ये बनाई है रगुराम राजन उसमें थे मनमोहन सिंग ये चिदमरम साब है जिन रगुराम राजन को आपने RBI का गवर्नर बनने लायक भी नी चोड़ा और एक बीए पास को बिठा दिया उन लोगों ने मिलके बनाई है अज RBI बीए पास चला रहे है विठाए की कुछ कहना चाह रहे है आपकी बात तिक ये देश की करमी कांग्रेश बहुत अच्छी तरह जानती है 2G, 4G, Colgate में, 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 में अभी यां सजा एक भी प्रक्रण में FIR दर्ज हुई हो पांच साल में ये जिनोंने 2013-14 में आरोबला जो बोलोगे वो करने को तयार हुआ है जो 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 कांग्रेश की जो जित्ती करने में ये लोग समझते न उत्ता उत्ता देश में कोई नी समझता कोड में मामले मुगत में चल रहा है जी पीची दरम शिदम पांच साल में एक फीजी एक भी FIR नहीं है कोड में किस किस बात का चल रहा भी या विनोध राहिम ने रिजेक्ट हो गया प्यान नी मानने का अज़े बेल पे किस लिए गांधी परिवार बेल पर हमारे लिए नेशल हरी ट्रेट पराकम का मामला है नेशल हराल का जो मामला है ये लोग क्या जानेंगे आजादी में नेशल हराल का क्या योगदान रहा है जिन आरे सेस और भरतिय जनता पार्टी के लोगों ने आजादी में एक व्यक्ती खडा नी रहा, नैशर हराल वहाँ पे लड़ा है, सौतनत्रा के सेनानियों के लिए लड़ा है, और राहूल गांदी, सोनिया गांदी जी नैशर हराल के लिए जेल भी जाएंगे, तो उसके यहां पर पुछ लिए अगली सरकार किसकी सरकार यह देश की जनता तैय करेगी लेकिन इतना जरूरत है कि बहुत गर्म थी मुद्धे बहुत तरो ताज़ा थे इंतजार कीजिए जो फसल अब आने वाली तारीक को वोट के साथ बोएंगा आने वाले पाथ साल में आपको विशा और दिशा आखिर क्या होगी ओवर टू स्टूडियो टू अ करता दाशार को डिशा आखिर क्या होगी ओवर टू स्टूडियो किव पतुक्र पर थे अ झाल